हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे व्रत की एक नई रेसिपी जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप इसको सोमवार का व्रत हो या कोई सा भी व्रत हो, उस व्रत में आप इसको बनाकर खा सकते हो। खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है और बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना और रेसिपी देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है आधा कटोरी साबूदाना। तो साबूदाना दो तरह के आता है, तो यहाँ पर हमने बड़ा वाला साबूदाना लिया है। आप चाहो तो यहाँ पर छोटा वाला भी ले सकते हो, जैसा आप चाहो वैसे यहाँ पर ले सकते हो। तो यहाँ पर इसको मैंने आधा कटोरी लिया है। तो यहाँ पर मैंने दो आलूओं को इस तरह से टुकड़ों में काट लिया है। तो यहाँ पर दो मैंने छोटे आलू लिए थे, बड़ा है तो आप एक भी ले सकते हो। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और पैन को गर्म कर लेंगे और उसमें एक चम्मच यहाँ पर हम ऑयल डाल देंगे। ऑयल की जगह पर आप घी या मक्खन भी इसमें डाल सकते हो। तो इसको गर्म कर लेंगे। उसके बाद हमने जो आलू काट कर रखे थे इस तरह के टुकड़ों में, उसको हमें इसमें डाल देना है। तो आलू को यहाँ पर हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद इनको इस तरह से चलाते रहेंगे। तो यहाँ पर हमें आलू को पकाना है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिला दूँ कि आप लाइक करना भूल जाते हो। अगर आपको मेरी वीडियो ज़रा सी भी अच्छी लग रही हो तो लाइक। तो यहाँ पर आलूओं को चलाते हुए इस तरह से हमें इनको जब तक पकाना है जब तक कि ये आधी से कुक ना हो जाएं।
ज़रूर कर दीजिए।
तो ये देखिए, यहाँ पर आलू हमारे पकने लग गए हैं और ये आधे से कुक हो गए हैं। तो हमें इनको पूरा तरह से पकाना नहीं है, हमें इनको आधा सा ही पकाना है। फिफ्टी या सिक्सटी परसेंट ही इनको हमें कुक करना है। तो यहाँ पर हमारे आलू देखिए बिल्कुल इस तरह से होने चाहिए। तो आलू के बाद यहाँ पर हम डालेंगे जो हमने साबूदाना, और साबूदाने को भी हमें इसमें आलू के साथ में भूनना है। तो इससे हमारे जो साबूदाना है अच्छी तरह से भुन जाएगा। इसको हमने भिगोया नहीं है तो ये अच्छी तरह से पिस भी जाएगा। तो इसी तरह से चलाते हुए हम इसको भी भून लेंगे। और इसके बाद हम यहाँ पर ले लेंगे चार हरी मिर्च। आप ज़्यादा भी डालना चाहो तो डाल सकते हो, अपने तीखे अनुसार इसमें डाल सकते हो। हरी मिर्चों को भी हमें इसमें इसी तरह चलाते हुए साथ में ही भून लेना है। इसी के साथ हरी मिर्च भी भुनकर तैयार हो जाएंगी। तो इसी तरह से चलाते हुए हमें भून लेना है। तो ये देखिए हरी मिर्च भी हमारी भुनकर तैयार है। बिल्कुल इस तरह की हरी मिर्च हमारी भुनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर ये भुनकर तैयार है, इसको हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। उसके बाद इसको ठंडा कर लेंगे और ठंडा होने के बाद हम इसको जार में डाल लेंगे। जार में डालने के बाद हमें इसका ढक्कन बंद कर देना है और इसको हमें पीस लेना है। तो ये देखिए यहाँ पर ये पिसकर तैयार है, इस तरह का हो जाएगा। आप चाहो तो थोड़ा सा पानी भी इसमें डाल सकते हो पीसने में। मैंने इसको बाउल में निकाल लिया है और अब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो इसमें यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा। अगर आप व्रत में इसको खा सकते हो तो डालिए, वरना स्किप भी कर सकते हो। उसके बाद आधा चम्मच यहाँ पर मैंने सेंधा नमक लिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने दो कटी हुई हरी मिर्च ली हैं और उसके बाद यहाँ पर हम ले लेंगे कटा हुआ हरा धनिया। जो भी चीज़ आप व्रत में खाते हो वो आप इसमें डाल सकते हो। उसके बाद हम इसको इस तरह से मिला लेंगे और जो चीज़ आप इसमें नहीं खाते वो आप मत डालिए, अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। और जो चीज़ खाते हो वो आप इसमें डाल सकते हो। तो अच्छी तरह से हम इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने पैन को गैस पर चढ़ा दिया है और इसमें ऑयल डालकर हमने गरम कर लिया। उसके बाद हमें इस तरह से उसमें से मिश्रण ले लेना है और इस तरह से इसकी पकौड़ियाँ तोड़ लेनी है। तो यहाँ पर हम साबूदाने के पकौड़े बनाएंगे और ये व्रत में खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो इनको ज़्यादा मत डालिए, जितने आ सके इसको थोड़ा ही आप इसमें डालिए। तो यहाँ पर इनको मैंने डाल लिया है और एक तरफ से हम इनको सिकने देंगे। एक तरफ से सिकने के बाद में हम इस तरह से इनको पलट देंगे। तो यहाँ पर हम सारे पकौड़ों को पलटकर तैयार कर लेते हैं और इनको सिकने देते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने सारे पकौड़ों को पलटकर तैयार कर लिया है। अच्छी तरह से सेक लेंगे, जैसे भी आप सेकने चाहो वैसे आप इनको सेक सकते हो। तो ये देखिए सेक कर तैयार है और अब हम इन पकौड़ों को निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर निचोड़कर हमें इनको निकाल लेना है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे ये पकौड़े बनकर तैयार हैं और ये हरी चटनी के साथ खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। हरी चटनी की रेसिपी मेरे चैनल पर मौजूद है, आप वहाँ से इसको देख सकते हो और ये उससे बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो व्रत में आप इनको बनाकर खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.